दोस्तों, आपने देखा होगा कि शरीर में हेल्थ से जुड़ी कई सारी प्रॉब्लम्स एक साथ होने लगती है, जैसे मोटापा, हार्ट की समस्या, बालों का झड़ना, हाई ब्लड प्रेशर, याददाश्त में कमी, डायबिटीज, शारीरिक कमजोरी, उम्र से पहले बुढ़ापा। और इन सभी समस्याओं से निपटने के लिए हम बहुत सारे से पैसे खर्च करते हैं और हमेशा टेंशन में रहते हैं, हॉस्पिटल के चक्कर काटते रहते हैं, फिर भी जड़ से खत्म नहीं होती। लेकिन दोस्तों, Ayurveda में ऐसे ऐसे उपाय बताए गए हैं जिसके उपयोग से आप इन समस्याओं का जड़ से इलाज कर सकते हो। खैर, आज मैं आपको बताने वाला हूं एक ऐसी चीज के बारे में जिसका प्रयोग करके आप बहुत सी बीमारियों को, बहुत सी शारीरिक समस्याओं का घर पर इलाज कर सकते हो। और मैं जिस चीज की बात कर रहा हूं दोस्तों, वो है अलसी। जी हाँ, इसे सुपर फूड कहा जाता है। अलसी एक कंप्लीट फूड है। Antioxidant, dietary fibre, omega three fatty acid, protein, minerals, vitamin B complex, potassium, copper इसमें प्रचुर मात्रा में पाए जाते हैं। तो चलिए जानते हैं कि अलसी हमें किस तरह से प्रयोग करना है, किसे नहीं करना है और इसके क्या-क्या फायदे होते हैं। दोस्तों, इसकी तासीर की बात की जाए तो इसकी तासीर गर्म होती है, तो वात, पित्त और कफ में किस तरह से इसे उपयोग में लाना है ये भी हम इस वीडियो में जानेंगे। तो सबसे पहले जानते हैं अलसी खाने के फायदों के बारे में, उसके बाद हम जानेंगे इसके प्रयोग के बारे में। दोस्तों, अलसी जो है हमारे हार्ट के लिए बहुत ही फायदेमंद होता है। इससे मौजूद फाइबर नेचुरल तरीके से हमारी बॉडी में कोलेस्ट्रॉल को कंट्रोल करता है। यह हमारे हार्ट के वेंस में जमे फैट को दूर करता है और ब्लड फ्लो को इंक्रीज कर देता है और हार्ट अटैक की संभावना ये काफी कम कर देता है। अलसी का अगला फायदा यह है कि इसमें भरपूर मात्रा में ओमेगा थ्री फैटी एसिड पाया जाता है। अलसी वेजिटेरियन लोगों के लिए बहुत ही अच्छी होती है क्योंकि वो मछली नहीं खाते हैं और इसमें ओमेगा थ्री फैटी एसिड भरपूर मात्रा में पाया जाता है। अलसी को आप अपने बच्चों को भी खिला सकते हैं, इससे उनका दिमाग तेज होगा। इसमें दोस्तों डी एच ए होता है। डी एच ए हमारे दिमाग को तेज करने में बहुत ही हेल्प करते हैं और ओमेगा थ्री फैटी एसिड के और भी बहुत से फायदे हैं, आप आगे जानोगे। इसके अलावा दोस्तों, ये बढ़े हुए वजन को, मोटापे को कम करने में अलसी का प्रयोग कर सकते हैं। दरअसल एक रिसर्च के मुताबिक अलसी डाइटरी फाइबर का एक अच्छा स्रोत है, अच्छा सोर्स है। फाइबर की मौजूदगी की वजह से यह शरीर में बढ़े हुए प्लाज्मा और कोलेस्ट्रॉल को कम करने में हेल्प करती है। साथ ही शरीर पर जमी अतिरिक्त चर्बी यानी फैट को कम करती है, जिससे वजन, मोटापा कम करने में हमें मदद मिलती है। अलसी दोस्तों किडनी की समस्या के लिए भी बहुत ही अच्छा होता है। ये किडनी को हेल्दी बनाए रखता है। इसके अलावा अलसी महिलाओं के हार्मोन्स को मैनेज करने के लिए भी काफ़ी मदद करता है। बहुत सी महिलाओं के जो पीरियड्स होते हैं काफ़ी डिले हो जाते हैं या फिर बहुत जल्दी आ जाते हैं, तो उनको अलसी जरूर खाना चाहिए, उनको फ़ायदा मिलेगा। इसके अलावा डायबिटीज़ की समस्या की बात करें तो इस समस्या से पीड़ित रोगियों के लिए भी अलसी खाने के लाभ कारगर साबित होते हैं। एक रिसर्च में इस बात को माना गया है। शोध में जिक्र मिलता है कि अलसी में मौजूद फाइबर और म्यूसिलेज यानी गोंद जैसा जो चिपचिपा पदार्थ होता है, उसकी मौजूदगी की वजह से यह शरीर में इंसुलिन की मात्रा को कंट्रोल करती है।
इसी प्रभाव की वजह से शोध में माना गया है कि अलसी में एंटी डायबिटिक यानी कि ब्लड शुगर को नियंत्रित करने वाला प्रभाव मौजूद होता है। अगर आपको डायबिटीज है, आप डायबिटिक हैं तो अलसी को जरूर डाइट में शामिल कीजिए, इससे आपका ब्लड शुगर लेवल हमेशा कंट्रोल में रहेगा। इसके अलावा दोस्तों अलसी जो है सर्दी खांसी में भी औषधि की तरह काम करता है। एक शोध में माना गया है कि अलसी सर्दी खांसी में आराम दिलाने का काम करती है। वहीं शोध में इस बात का भी जिक्र मिलता है कि अत्यधिक खांसी यानी कि ब्रोंकाइटिस, फेफड़ों में सूजन की एक स्थिति होती है, उसकी समस्या में अलसी की चाय फायदेमंद साबित होती है। अगर आपको ब्रोंकाइटिस की समस्या या फिर हमेशा छाती में बलगम जमा रहता हो तो अलसी की चाय बनाकर पीजिए। अलसी की चाय बनाने का रेसिपी आपको बताता हूँ। दो चम्मच अलसी के बीजों को पीसकर डेढ़ कप पानी में डाल दीजिए और लगभग आधे घंटे तक तीस मिनट तक ऐसे ही ढककर छोड़ दीजिए। तीस मिनट के बाद पानी को गर्म करने के लिए चढ़ा दीजिए और लगभग दो से तीन मिनट तक मध्यम आंच पर गर्म होने दीजिए और उसे हल्का गुनगुना सिप सिप करके पीजिए। इससे खांसी और बलगम में बहुत फायदा मिलेगा और तुरंत फायदा दिखेगा। अलसी में दोस्तों आयरन काफी मात्रा में पाया जाता है, जो शरीर में खून की कमी को दूर करता है और एनीमिया से बचाता है। खून की कमी से दोस्तों बहुत से रोग होते हैं। अगर आपके शरीर में हमेशा आलस, थकान, कमजोरी लगा रहता हो, पूरे दिन नींद आता हो, कुछ भी काम करने का मन नहीं करता हो, तो समझिए शरीर में खून की कमी है, आयरन की कमी है। तो इसके लिए क्या करना है आपको, दोपहर को खाना खाने के बाद दो चम्मच भुनी हुई अलसी और दस ग्राम गुड़ को चबा चबा कर खा लेना है। इस तरह से आप दिन में दो बार भी ले सकते हो। और सर्दियों के मौसम में अलसी का लड्डू बनाकर खाइए। जी हाँ, अलसी के लड्डू की रेसिपी आपको यूट्यूब पर, इंटरनेट पर मिल जाएगी। इसके अलावा अलसी का उपयोग कर non alcoholic fatty liver disease से ग्रस्त रोगियों के लिए भी फायदेमंद है। दरअसल अलसी से संबंधित एक शोध में इस बात का जिक्र मिलता है। शोध में यानी रिसर्च में पाया गया है कि अगर खान पान और दैनिक दिनचर्या में संतुलन के साथ साथ अलसी का सेवन किया जाता है तो फैटी लीवर की समस्या से जूझ रहे लोगों को काफी हद तक फायदा मिलेगा। वहीं से संबंधित एक अन्य शोध में इस बात का जिक्र मिलता है कि बढ़े हुए ब्लड प्रेशर को नियंत्रित कर अलसी लीवर स्वास्थ्य को बनाए रखने में मदद करती है। इस काम में अलसी में मौजूद अल्फा लिनोलेनिक एसिड और लिनोलेनिक एसिड मुख्य भूमिका अदा करते हैं। इस तरह दोस्तों ये आपके लीवर को भी हेल्दी रखता है और हाई बीपी को भी कंट्रोल में करके रखता है। आज बहुत से ऐसे लोग हैं जिन्हें अर्थराइटिस की प्रॉब्लम है, जोड़ों में दर्द, घुटनों में दर्द की प्रॉब्लम है, गठिया की प्रॉब्लम है, गाउट की प्रॉब्लम है, तो उन लोगों के लिए भी अलसी फायदेमंद होता है। दरअसल अलसी में एंटी इंफ्लेमेटरी यानी कि सूजन को कम करने वाला प्रभाव मौजूद होता है। अर्थराइटिस गठिया की वजह से अगर जोड़ों में दर्द हो रहा हो, सूजन हो रहा हो, तो इसे कम करने में अलसी मदद करता है। अलसी में एंटी अर्थराइटिक यानी अर्थराइटिस को कम करने वाला प्रभाव मौजूद होता है।
अगले फायदे की बात की जाए तो अलसी हमारे बालों के लिए भी बहुत अच्छा होता है। जिनके बाल झड़ते हैं उनके शरीर में ओमेगा थ्री की कमी होती है, जिस वजह से बाल समय से पहले सफ़ेद होते हैं, बाल रूखे हो जाते हैं, ड्राई हो जाते हैं, बाल कम होने लगते हैं। अगर आप अपने बालों को लंबा, काला, घना करना चाहते हैं तो अलसी का सेवन आज से शुरू कर दीजिए। यह सिर के त्वचा को पोषण भी देता है, जिससे डैंड्रफ और खुजली की समस्या भी खत्म होती है। इसके अलावा आप अलसी के पानी से बालों को धो भी सकते हैं। दो बड़े चम्मच अलसी को आधा लीटर पानी में भिगोकर रात भर के लिए छोड़ दें और सुबह छान कर इस पानी से अपने बालों को धोएं। इससे आपके बाल हेल्दी होंगे। अलसी दोस्तों स्किन के लिए भी बहुत फायदेमंद है। जैसे कि मैंने आपको बताया कि इसमें ओमेगा थ्री फैटी एसिड होता है और omega three fatty acid skin को सॉफ्ट, मुलायम और चमकदार बनाए रखने में हेल्प करते हैं। इसके अलावा अगर आपकी स्किन रूखी, सूखी, बेजान रहती है, हमेशा स्किन डल रहता है, समय से पहले बुढ़ापा झलकता हो तो अलसी को जरूर डाइट में शामिल कीजिए। इससे आपको कुछ दिनों में ही फर्क खुद में दिखने लगेगा। चलिए ये तो हो गए दोस्तों अलसी के फायदे। अब जानते हैं अलसी का उपयोग प्रयोग कैसे करना है। जिन्हें हड्डियों से संबंधित कोई प्रॉब्लम है, नसों से संबंधित कोई प्रॉब्लम है, गठिया अर्थराइटिस की समस्या, तो समझिए आपके शरीर में वात बढ़ा हुआ है। तो उसमें आपको अलसी किस तरह खाना है, तो उसमें आपको अलसी इस तरह खाना है। आप अलसी के लड्डू बनाकर खा सकते हो या अलसी को भूनकर रोजाना दो से तीन चम्मच की मात्रा में यूं ही चबा चबा कर खा सकते हो। इसके अलावा अगर आप कफ प्रकृति के हैं, खांसी बलगम की समस्या रहती है, तो आपको मैंने बताया कि अलसी की चाय बनाकर पीजिए, आपको फायदा करेगा। अगर आप पित्त प्रकृति के हो, शरीर में एसिड बहुत ज़्यादा बनता हो, हमेशा शरीर गर्म रहता हो, हाथ पैर तलुए में जलन की समस्या हो, तो अलसी को आप भिगो कर सेवन कीजिए। एक से डेढ़ चम्मच अलसी को रात को एक गिलास पानी में भिगो दीजिए और उसे ढककर रख दीजिए और सुबह अलसी सहित पानी को थोड़ा गर्म कर लीजिए और छान कर पानी को सिप सिप करके पी लीजिए और बचे हुए अलसी के बीजों को भी चबा चबा कर खा लीजिए। इस तरह से वात प्रकृति के लोग, पित्त प्रकृति के लोग और कफ प्रकृति के लोग, तीनों तरह के लोग प्रयोग कर सकते हैं। अब नुकसान की बात की जाए तो नुकसान में दोस्तों जिन लोगों का ब्लड प्रेशर लो रहता है उन्हें अलसी नहीं खाना चाहिए, क्योंकि इससे उनका ब्लड प्रेशर और भी लो हो सकता है। अलसी ज़्यादा मात्रा में नहीं खाना है, रोज़ाना लगभग आप 20 से 30 ग्राम की मात्रा में खा सकते हो और वो भी ठंड के मौसम में। अगर गर्मी पड़ रही है आपके क्षेत्र में तो आप लगभग 10 ग्राम ही अलसी का सेवन करें और गर्मियों में अगर अलसी का सेवन कर रहे हो तो शरीर में पानी की कमी ना होने दें, इतना ध्यान रखिएगा। इसके अलावा गर्भवती महिलाओं को अलसी नहीं खाना चाहिए क्योंकि इसकी तासीर गर्म होती है, नुकसान पहुंचा सकता है। तो दोस्तों आज हमने जाना अलसी के फायदे, अलसी के उपयोग और अलसी के नुकसान के बारे में। वीडियो जानकारी कैसी लगी आप हमें कमेंट्स कर बताना और जरूर, और अब तक आपने Rudra Home Remedies को सब्सक्राइब नहीं किया हो तो अभी कर लीजिए, बेल आइकन प्रेस कर ऑल नोटिफिकेशन ऑन कर दीजिए ताकि जब भी मैं वीडियो डालूं आपको मिल जाए। आपको इस वीडियो को देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।